हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल Technical MK Dear में स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Scholarship का नया स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड, अगर आप अपने Scholarship का स्टेटस अभी तक नहीं चेक किया है तो आप अपने Scholarship का स्टेटस एक बार जरूर चेक कीजिए, ताकि उसमें क्या है कैसा नहीं है आपको पता चल जाएगा कि आपका Scholarship आएगा या नहीं आएगा। पूरा डिटेल आप देख सकते हैं अपने स्टेटस में। तो फ्रेंड, अपने Scholarship का नया स्टेटस चेक करने के लिए चलिए मैं आपको LAPTOP की स्क्रीन पर दिखाता हूँ कि किस तरह से आप अपना चेक कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड, अपने Scholarship का नया स्टेटस चेक करने के लिए सबसे पहले आपको अपने MOBILE का कोई सा भी ब्राउजर ओपन कर देना होगा और वहां पे आपको टाइप करना होगा इस UP Scholarship. तो UP Scholarship आपको टाइप करके आपको सर्च कर देना होगा या Scholarship यूपी भी लिख करके आप सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सर्च कर दिया और देख सकते हैं Scholarship उत्तर प्रदेश यहाँ पे लिख रहा है, आ गया। इस पे मैं क्लिक कर दे रहा हूँ और क्लिक करने के बाद देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है। तो फ्रेंड देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पर फ्रेंड बहुत सारा ऑप्शन आता है, लेकिन देख सकते हैं स्टेटस दिया, तो आपको यहाँ पे स्टेटस वाले पे नहीं क्लिक करना होगा, आपको स्टूडेंट वाले पर क्लिक करना होगा। और अगर आप फ्रेश लॉगिन किए हैं तो फ्रेश पे क्लिक कीजिएगा, अगर आप रिन्यूअल लॉगिन किए हैं और रिन्यूअल लॉगिन पे क्लिक करके आप यहाँ पे आ सकते हैं। तो मेरा है रिन्यूअल, तो रिन्यूअल पे क्लिक करके और यहाँ पर मेरा है बी ए थर्ड ईयर का, तो इस पर मैं क्लिक कर दे रहा हूँ, post matric other than inter student login, इस पर मैंने क्लिक कर दिया। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं सबका सेम तरीका रहेगा। यहाँ पे देख सकते हैं लिख रहा रजिस्ट्रेशन संख्या भरें, तो यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डाल देना होगा और जन्म तिथि भरें, जो यहाँ पे जन्म तिथि आपकी है वो यहाँ पे डाल दीजिएगा और यहाँ पे आपका जो पासवर्ड है वो पासवर्ड यहाँ पे लिख दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं जल्दी से सब कुछ भर करके और एक कैप्चा भी आपको भर के सबमिट पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो मैं सारी चीजें भर के सबमिट पर क्लिक कर दे रहा हूँ। सबमिट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड देख सकते हैं सब कुछ यहाँ पे डिटेल वगैरह आपका आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नीचे लिख के आता है चेक करंट स्टेटस। तो फ्रेंड अगर आप MOBILE में कर रहे हैं तो MOBILE को एक बार रोटेट कर लेना होगा। रोटेट अगर करेंगे तभी चेक करंट स्टेटस दिखाई देगा, अगर उस तरह से करेंगे तो चेक करंट स्टेटस यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। तो एक बार रोटेट कर लीजिएगा, उसके बाद यहाँ पे चेक करंट स्टेटस शो कर देता है। तो चेक करंट स्टेटस पे आपको क्लिक कर देना होगा और क्लिक करने के बाद देख सकते हैं हमारा स्टेटस कुछ इस तरह से शो हो जाता है। और यहाँ पर देख सकते हैं इसको मैंने सेव करके रख लिया। यहाँ पे ऊपर आपका नेम वगैरह आ जाएगा तो उसको मैंने हाइड कर दिया है, ऊपर कर दिया है। और यहाँ पर देख सकते हैं इस पीडीएफ को मैंने सेव कर दिया है। तो देख सकते हैं कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पे आ जाएगा। Registration number complete, final submission completed, status of at institution level forwarded और अकाउंट वेरिफिकेशन स्टेटस देख सकते हैं वेरीफाइड बाय बैंक, बैंक की तरफ से वेरीफाइड हो चुका है। Verification by district welfare officer, welfare officer की तरफ से देख सकते हैं verified recommended by district scholarship committee, मतलब जो आपकी डिस्ट्रिक्ट Scholarship कमेटी है उसके तरफ से वेरीफाइड कर दिया गया है। तो देख सकते हैं करंट स्टेटस में भी वही शो कर रहा है, verified recommended by district scholarship committee, तो मतलब Scholarship कमेटी के द्वारा वेरीफाइड कर दिया गया है।
अब आपका कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो फ्रेंड कुछ इस तरह से अगर दिखाई देता है तो आपका कोई भी मिस्टेक नहीं है। जब भी Scholarship आना शुरू हो जाएगा तो आपका तुरंत ही आपका Scholarship आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कुछ भी गड़बड़ी नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं verified recommended by district scholarship committee लिख रही है। अगर इस तरह से आपका भी लिख रहा है तो आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। आप जब भी Scholarship आना शुरू होगा तो आपका Scholarship आ जाएगा।
तो फ्रेंड कुछ इस तरह से आप बहुत ही आसानी से अपना Scholarship का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो फ्रेंड अगर आप अपना स्टेटस चेक कर लिए होंगे तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो फ्रेंड इस video में बस इतना, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।